संत जन आए तो कैसे प्रणाम करना चाहिए, इसको विवेक कहते हैं। बच्चों के प्रणाम को देख करके इसलिए इच्छा ही नहीं होती कोई प्रणाम करे। कैसे प्रणाम करते हैं? घोंटू छूते हैं। यहां पर जंघा पर कौन छूता है? और कई लोग तो बड़ा विचित्र प्रणाम करते हैं, झुक जाएंगे और घोंटू पे हाथ लगा के, यही नहीं पता हमें प्रणाम कैसे करना चाहिए। इसी को कहते हैं विवेक। संतों के सामने बैठें तो कैसे बैठें, संतों से बोलें तो कैसे बोलें, माता पिता से कैसे बात करनी चाहिए, समाज में बैठो तो कैसे बैठो, ये सब विवेक कहलाता है। ये विवेक हम शून्य हो चुके हैं। ये विवेक कहां से मिलता है? सत्संग से प्राप्त होता है। इस विवेक की प्राप्ति ही ज्ञानी होना है।